हेलो दोस्तों, आप सभी का All Round Knowledge में स्वागत है और आज मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूं कि आप किस तरह से Simple Past Tense के सेंटेंसेस को Passive Voice में चेंज कर सकते हैं। तो आज का वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग है, आप लोग सभी इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। और उससे पहले हम लोग कुछ बेसिक चीज़ भी सीखेंगे। और जैसा कि आप देख सकते हैं बहुत सारे सेंटेंसेस है और सभी तरह के सेंटेंस है, इंट्रोगेटिव, नेगेटिव और एफर्मेटिव। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो है और लगभग 15 सेंटेंसेस को हम लोग Passive Voice में चेंज करेंगे, लेकिन उससे पहले कुछ बेसिक चीज़ें हम लोग जान लेते हैं। सबसे पहले हम लोग जानेंगे कि Active Voice और Passive Voice क्या होता है। जैसे मान लीजिए कि I wrote a letter, I wrote a letter, तो यह किस वॉइस में है? अभी Active Voice में है। और कैसे जानेंगे कि यह Active Voice में है या फिर Active Voice में क्यों है? तो यहाँ पर हम लोग देखेंगे कि I wrote a letter, मैंने एक पत्र लिखा, और यह भी किस टेंस में? Simple Past Tense में है। तो मैंने एक पत्र लिखा, तो यहाँ जो लिखने का काम हो रहा है वो कौन कर रहा है? मैं, आई। तो यहाँ पर आई सब्जेक्ट है जो डूअर ऑफ एन एक्शन है, या आप यह भी कह सकते हैं कि परफॉर्मर ऑफ एन एक्शन है, यानी जो काम हो रहा है उसको परफॉर्म आई कर रहा है। ये बातें आपको समझ में आ गई। तो यह Active Voice में है। अब Passive Voice में क्या होता है कि जैसे ए लेटर है, इसको पहले लिखते हैं a letter was written, Simple Past Tense में वाज वर लगता है, वाज रिटन बाय मी। अब यहां पर है कि मेरे द्वारा एक पत्र लिखा गया, a letter was written by me, और यहां पर सब्जेक्ट क्या है? अ लेटर है। यहां पर सब्जेक्ट आई है, लेकिन यहां पर सब्जेक्ट क्या है? अ लेटर है। तो अब जो है यहां पर अ लेटर, क्या लेटर यहां काम कर रहा है या काम को प्राप्त कर रहा है? रिसीवर ऑफ एन एक्शन है। जी हाँ, तो यहाँ पर लेटर के ऊपर ही काम हो रहा है, लेटर को खुद लिखा जा रहा है। तो यहाँ पर जो सब्जेक्ट है अ लेटर, यह क्या है? रिसीवर ऑफ एन एक्शन। तो जब subject receiver of an action रहे तो समझ जाएंगे कि यह Passive Voice में है। और जब subject performer of an action रहे, यानी काम करने वाला रहे, तो आप समझ जाएंगे कि वह Active Voice में है। तो ये Active Voice में है या Passive Voice में है, ये चीज आप लोगों को समझ में आ गया। और यह भी किस टेंस में? Simple Past Tense में। और आज के वीडियो में हम लोग Simple Past Tense के सेंटेंसेस को ही Passive Voice में चेंज करेंगे। नेगेटिव, इंट्रोगेटिव सभी प्रकार के, कुछ थोड़ा सा एडवांस्ड भी रहेगा। तो काफी इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाला है, तो आप लोग सभी इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। और मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा।
अब यहाँ पर जैसा कि देख सकते हैं स्ट्रक्चर दिया गया है। तो सबसे पहले जो है आपको सब्जेक्ट लिखना है और उसके बाद जो है वाज वर लगाना है सब्जेक्ट के अनुसार। मान लीजिए यहाँ आई है तो यहाँ वाज लग जाएगा। मान लीजिए यहाँ पर ट्रीज है, एक से अधिक कोई सामान है तो वर लगा देंगे। और वर्ब थ्री जो है पूरे Passive Voice में ही लगता है, यानी कि past participle form of the verb, फिर बाय लगाना है, फिर ऑब्जेक्ट लगाना है। तो किस तरह से चेंज करते हैं हम लोग एग्जाम्पल के माध्यम से बेटर तरीके से समझने का प्रयास करेंगे। आज का पहला सेंटेंस है आई रोट अ लेटर, मैंने एक पत्र लिखा, और यह भी किस टेंस में है? Simple Past Tense में है, Simple Past Tense. और अभी यह किस वॉइस में है? जी हाँ, Active Voice में है। और इसे हम लोग अब Passive Voice में चेंज करेंगे। तो Passive Voice में चेंज करने के लिए जो ऑब्जेक्ट होता है, यहाँ पर ऑब्जेक्ट क्या है? अ लेटर है, तो इसे सब्जेक्ट की तरह लिखते हैं। तो अ लेटर को पहले लिखेंगे, इसके बाद जो है यहाँ पर वाज या वर लगेगा। तो चूंकि लेटर एक है तो सिंगुलर नंबर में वाज लगाते हैं तो वाज लग जाएगा। इसके बाद वर्ब थ्री, तो यहाँ पर रिटर्न हो जाएगा। A letter was written by me, I को किसमें बदलना है? मी में बदलना है। यहाँ पर मैं आपको एक लिस्ट देता हूं। आई को मी में बदलना है, वी को अस में बदलना है, यू को यू में ही बदलना है, इसके अलावा आपको ही को ही में बदल देना है, सी को हर में बदल देना है, इसके अलावा यदि दे रहेगा तो आपको देम में बदल देना है। अब नेक्स्ट सेंटेंस की तरफ ध्यान देंगे। दे चीटेड अस, उन लोगों ने हम लोगों को धोखा दिया। तो यहाँ पर यह अभी किस टेंस में है? Simple Past Tense में और Active Voice में है। अब यहाँ पर ऑब्जेक्ट क्या है? अस, लेकिन अस को अस के रूप में नहीं लिखेंगे, बल्कि अस किससे बना है? वी से, तो वी को पहले लिखेंगे और वी के साथ क्या लगाएंगे? वर। वी के साथ वर लगता है। We were cheated, we were cheated, और यहां पर लिखेंगे बाय, और बाय लिखने के बाद दे को किसमें बदलना है? देम में। यहां पर आप देख सकते हैं कि दे को दे में बदलना है और देम यदि रहेगा ऑब्जेक्ट तो फिर दे में बदलना है। तो we were cheated by them, यानी हम लोगों को धोखा दिया गया उन लोगों के द्वारा। नेक्स्ट सेंटेंस काफी इंटरेस्टिंग है। You made a big mistake, तुमने बहुत बड़ी गलती की। You made a big mistake, तो क्या की गलती? तो अ बिग मिस्टेक ये क्या है? ऑब्जेक्ट है, तो इसे शुरू में लिखेंगे a big mistake was made.
by you. You को यू में ही बदलेंगे, बाय यू। दोस्तों इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और यदि यह वीडियो अच्छा लगता है तो इस वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। नेक्स्ट सेंटेंस काफी इंटरेस्टिंग है, the principal introduced the chief guest. Principal ने चीफ गेस्ट को इंट्रोड्यूस किया, उसका परिचय दिया। तो किनका परिचय दिया गया? The chief guest. तो द चीफ गेस्ट क्या हो जाएगा यहाँ पर? ऑब्जेक्ट। तो यहाँ हो जाएगा the chief guest was introduced, was introduced by the principal, by the principal. अब हम लोग इंटरोगेटिव सेंटेंस की तरफ आगे बढ़ते हैं। जैसे डिड ही हेल्प यू, क्या उसने तुम्हारी मदद की? तो यहाँ पर डिड है, यानी कि क्वेश्चन है, क्या है शुरू में, डिड ही हेल्प यू, क्या उसने तुम्हारी मदद की? तो मान लीजिए अभी हिंदी में बनाते हैं कि क्या उसने तुम्हारी मदद की, तो क्या उसके द्वारा तुम्हारी मदद की गई, इसे हम लोगों को ट्रांसलेट करना पड़ेगा। तो चूंकि मान लीजिए कि अभी सिंपल रहता, ही हेल्प्ड यू रहता, ही हेल्प्ड यू, तो इसे कैसे हम लोग Passive Voice में चेंज करते? You were helped by him, you were helped by him लिखते। क्योंकि यहाँ डिड पहले है, क्या पहले है, तो Passive Voice में क्या को पहले करने के लिए वेयर को क्या करना पड़ेगा, पहले लिखना पड़ेगा। तो इसे हम लोग क्या करेंगे, पहले लिख देंगे। Were you helped, were you helped by him, he को हिम में चेंज कर देंगे। Were you helped by him, क्या आपकी मदद उनके द्वारा की गई। नेक्स्ट सेंटेंस काफी इंटरेस्टिंग है, हु ब्रोक दिस चेयर, इस कुर्सी को किसने तोड़ा। तो इसे यदि हिंदी में हम कन्वर्ट करें Passive Voice में, तो यह कुर्सी किसके द्वारा तोड़ी गई। तो शुरू में आप बाय हुम यूज कर सकते हैं, किसके द्वारा, बाय हुम, और इसके बाद जो है वॉज लगा देंगे, by whom was this chair broken, और बाय को हम लास्ट में भी रख सकते हैं, तब होगा who was this chair broken by, तब आपको हु यूज करना पड़ेगा। Did her answers impress you, क्या उसके उत्तर तुम्हें इंप्रेस किया। तो डिड हर आंसर्स, यहाँ डिड पहले है और यहाँ पर हमारा ऑब्जेक्ट क्या है, यू, क्या है, यू। तो यू को किसमें चेंज करेंगे, यू में ही। अब यू के साथ क्या लगता है, वर, तो वर को पहले करेंगे। क्यों करेंगे, क्योंकि यहाँ जब डिड पहले है तो इसका हेल्पिंग वर्ब डिड है तो डिड पहले हुआ, लेकिन Passive Voice में हेल्पिंग वर्ब वर है तो वर को पहले करना पड़ेगा। तो यहाँ पर हो जाएगा वर यू इम्प्रेस्ड देखिए जब डिड लगता है तो यहाँ पर वर्ब वन ही लगेगा, लेकिन Passive Voice में तो वर्ब थ्री लगता है, तो इसलिए ईडी लगेगा यहाँ पर। Were you impressed by her answers, by her answers. दोस्तों इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा यदि आपको अच्छे से सीखना है तो। नेक्स्ट सेंटेंस काफी इंटरेस्टिंग है, how many friends supported you, कितने दोस्तों ने तुम्हें सपोर्ट किया। तो आपको सपोर्ट कितने दोस्तों द्वारा किया गया, यह क्वेश्चन बनेगा Passive Voice में। तो यहाँ पर जो है ऑब्जेक्ट क्या है, यू, तो यू को पहले करेंगे, लेकिन यहाँ पर क्वेश्चन वर्ड है हाउ, हाउ मेनी फ्रेंड्स, तो यहाँ पर हो जाएगा you were supported, you were supported by how many friends. या इसे आप इस तरीके से भी बना सकते हैं, how many friends were you supported by, were you supported by, इस तरीके से भी आप बना सकते हैं। नेक्स्ट सेंटेंस है how many friends did you invite, आपने कितने दोस्तों को इनवाइट किया। तो मान लीजिए इसे हिंदी में यदि कन्वर्ट करें Passive Voice में, तो आपके द्वारा कितने दोस्तों को इनवाइट किया गया, यानी कि how many friends were invited, कितने दोस्तों को इनवाइट किया गया, बाय यू, आपके द्वारा। क्योंकि यहाँ पर यू जो है काम करने वाला है, यू इनवाइट कर रहा है किसको, हाउ मेनी फ्रेंड्स को। तो ये ऑब्जेक्ट है अभी हाउ मेनी फ्रेंड्स, तो ऑब्जेक्ट को पहले लिखेंगे how many friends were invited, कितने दोस्तों को इनवाइट किया गया, बाय यू, आपके द्वारा। नेक्स्ट सेंटेंस है when did they rectify the mistake, उन लोगों ने अपनी गलती को कब सुधारा, रेक्टिफाई किया। तो when did they, doer of an action they है, काम करने वाला दे है, और उसने क्या सुधारा, द मिस्टेक को। तो द मिस्टेक ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट को पहले लिखेंगे, लेकिन यहाँ पर क्वेश्चन वर्ड है व्हेन, तो यहाँ पर भी होगा व्हेन, और यहाँ पर डिड लगा लेकिन यहाँ पर वॉज लगेगा। When was the mistake rectified, verb three हो जाएगा रेक्टिफाइड। दे यहाँ पर सब्जेक्ट है तो ऑब्जेक्ट के रूप में क्या आ जाएगा, देम।
When was the mistake rectified by them, उन लोगों के द्वारा गलती को कब सुधार किया गया। नेक्स्ट सेंटेंस है did India win the match. तो यहाँ पर डिड पहले है तो इसमें वॉज को पहले करना पड़ेगा, और यहाँ पर ऑब्जेक्ट है द मैच, तो द मैच को पहले करेंगे। वॉज द मैच वन, क्या मैच को जीता गया, बाय इंडिया, इंडिया के द्वारा। नेक्स्ट सेंटेंस है she did not help me. तो यहाँ पर ऑब्जेक्ट है मी, यानी कि आई, और आई के साथ लगता है was, I was not helped by her. Next sentence काफी इंटरेस्टिंग है, the river water flooded the fields, यानी रिवर वाटर ने खेतों में बाढ़ ला दिया। तो कहाँ पर बाढ़ ला दिया? खेतों में, द फील्ड्स। तो यहाँ पर हो जाएगा द फील्ड्स, फील्ड्स है एक से अधिक है, वर यूज करेंगे। The fields were flooded by the river water, by the river water. Next sentence है did you receive the transfer order in time, क्या तुम्हें ट्रांसफर ऑर्डर समय पर मिल गया। तो यहाँ पर डिड है और हमें मिला क्या, ट्रांसफर ऑर्डर, तो ये ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट के रूप में लिखेंगे। ट्रांसफर ऑर्डर एक है इसलिए वॉज को पहले करेंगे, क्योंकि यहाँ डिड पहले है तो इसमें वॉज पहले होगा। Was the transfer order, was the transfer order received, did you है तो यहाँ पर हो जाएगा received by you in time, समय पर। और आज का आखिरी सेंटेंस है we celebrated Diwali with great pomp and show, बड़े ही धूमधाम से हम लोगों ने दिवाली मनाया। तो क्या मनाया? दिवाली। तो यहाँ पर हो जाएगा दिवाली वॉज, एक त्योहार है इसलिए वॉज यूज करेंगे। Diwali was celebrated with great pomp and show या बाय अस, हम लोगों के द्वारा, with great pomp and show, बड़े ही धूमधाम से। और दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आज का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा और बहुत कुछ सीखने को भी मिला होगा। यदि यह वीडियो आपको अच्छा लगा तो इस वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा। मैंने इस वीडियो पर काफ़ी मेहनत किया है आप लोगों को समझाने के लिए और मैंने अपना हंड्रेड परसेंट दिया है कि आप लोगों को समझ में आ जाए। फिर भी कोई दिक्कत है आप लोगों को तो कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताइएगा। All right dear students and friends, thanks for watching, have a great day.